2 दिवसीय दौरे पर नैनीताल पहुँचे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का भाजपा कार्यकर्ताओं ने पुष्प गुच्छ देकर स्वागत किया। सीएम धामी ने राज्य अतिथि गृह में पेयजल, विद्युत आपूर्ति के साथ ही वन अग्नि को लेकर समीक्षा बैठक की। इस दौरान सीएम धामी ने कहा कि ग्लोबल वार्मिंग और तापमान बढ़ने से नदियाँ और जल स्रोत लगातार सूख रहे हैं। इन्हें सूखने से बचाने के लिए पुनः रिचार्ज करने के लिए प्रदेश सरकार ने वाटर रेजोनेशन बोर्ड बनाने की पहल शुरू करते हुए देहरादून में प्रदेश भर के लोगों के साथ मिलकर जल उत्सव और पर्यावरण संरक्षण मनाया गया, जिसे आगे भी जारी रखा जाएगा। उन्होंने कहा, जिस तरीके से प्रकृति अपना व्यवहार बदल रही है, अपना वातावरण बदल रही है, उस पर हम सबको मिलकर पर्यावरण संरक्षण पर काम करना होगा, तभी एक स्वच्छ वातावरण हम देश को दे सकते हैं। उत्तराखंड के जलते जंगलों पर बोलते हुए उन्होंने कहा, समीक्षा की जा रही है, इसमें वन पंचायत के माध्यम से जन सहभागिता को बढ़ाया जा रहा है ताकि पहले की तरह आग पर काबू पाया जा सके। समीक्षा बैठक पर बोलते हुए उन्होंने कहा कि वन, अग्नि, जल, विद्युत व्यवस्था और मानसून की तैयारी पर अधिकारियों की बैठक ली जा रही है। नव Bharat Samachar से मुन्ना अंसारी की रिपोर्ट।
फायर्स पे अभी जो अपडेट है हमारा सर, इसको आप बता देंगे पहले पांडे जी।
सर नमस्कार सर। प्रयास ये किया जितने प्रभावित हैं उनके घर जाके उनसे मिलें और जो उनके परिवारों के लिए हम कर सकते हैं सर अपने स्तर से। तो हुए हैं सर जिनकी मृत्यु हुई है इसमें, उनके लिए हम लोगों ने कुछ सोचा है सर, कहाँ उनको कैसे किस तरीके से एक परिवार के एक सदस्य को अपने, जो हमारे परिवार के सदस्य थे सर वो सभी, तो एक तो वो सर, दूसरा डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के साथ सर हमने एक गठबंधन किया है।